नमस्कार किसान भाइयों, मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आप मेरे पास यहाँ पर फील्ड देख पा रहे हैं, ये जो है वो अभी केले का फील्ड यहाँ पर तैयार किया गया है और इसमें अभी रोपाई का काम चल रहा है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो है केले के यहाँ पर जो है पौधा है लेकर के आए हैं नर्सरी से। तो ये जो है वो टिश्यू कल्चर में तैयार किया गया पौधा है। टिश्यू कल्चर में तैयार करने का ये फ़ायदा निकल कर आता है कि ये जो साल भर में जो है वो हमारी फल उसमें हार्वेस्टिंग हो जाती है और पौधा काफ़ी जल्दी जो है तैयार होता है। तो ये अभी आप देख पा रहे हैं, ये जो है डबल जी नाइन। तो किसान भाई ने यहाँ पर डबल जी नाइन पहली बार लगाया है, जो कि मुझे भी इंटरेस्टिंग लगा। डबल जी नाइन आखिर अच्छी वेराइटी है, जी नाइन तो काफ़ी चलती ही आ रही है, उसकी जगह डबल जी नाइन जो आया है। तो अभी इसकी रोपाई किस तरह से की जा रही है उसके बारे में अभी बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे, सबसे पहले अभी यहाँ पर दिखाएंगे कि समतल में लगा हुआ है। तो ये आपके मन में सवाल भी आ रहा होगा किस तरह से इसको पूरा समतल में लगाया गया है, बेड जो है तैयार क्यों नहीं किया गया है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये पौधा जब लेकर के आए किसान भाई ने तो उसमें क्या-क्या सावधानी आप लोगों को ध्यान रखनी है, क्योंकि जब भी हम इसमें रोपाई करते हैं तो बहुत से किसान भाइयों के जो है इसमें काफ़ी सारे पौधे जो है वह रोपाई के बाद नष्ट हो जाते हैं, तो उसको किस तरह से बचाया जा सकता है। तो इसमें सबसे पहली बात ये निकल कर आती है कि सबसे पहले आप जैसे लेकर के आ रहे हैं तो उसको आपको हार्डनिंग करना होता है। उसको यहाँ के जैसे तेज़, काफ़ी तेज़ धूप है तो इसके लिए अनुकूल बनाना होता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक शेड नेट बनाएंगे जिसको ना ज़्यादा तेज़ धूप हो और ना ज़्यादा छाँव हो, इस तरह से उसको हम हल्के से उसको जो है शेड में रखेंगे। उसके बाद फिर उसे हम जो है वह बीच-बीच में स्प्रे करेंगे दिन में दो तीन बार, और जैसे ही हम रोपाई करेंगे उसके पहले भी एक बार इसमें स्प्रे कर देंगे। तो इस तरह से हम पौधों को लेकर के आएंगे तो ये सारी सावधानियां हमको ध्यान में रखनी है। उसके बाद फिर साथियों यहाँ पर हम फील्ड प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। आप देख सकते हैं ये फील्ड जो है काफ़ी अच्छे तरीके से पूरा समतल तरीके से बनाया गया है। तो इसमें जो है वह दो से तीन बार अच्छी जुताई कर ली गई है। उसके बाद फिर इसमें रोटावेटर चला करके इसको समतल कर लिया गया है। यदि आपके फील्ड समतल नहीं है तो आप इसमें लेज़र लेवलर से काम ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो है वह पूरा अच्छे तरीके से समतल कर लिया गया है। उसके बाद फिर यहाँ पर जो है पौधे की रोपाई की जा रही है। तो पौधे की रोपाई करने के लिए इन्होंने धागे से खींच खींच कर जो है वह पॉइंट बनाया हुआ है। तो पॉइंट में किस तरह से ध्यान दिया है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको ध्यान यह रखना है कि आपके जो बेड की लंबाई होगी वह किस दिशा में होगी। दिशा का खास ध्यान हमको देना है। दिशा की जो लंबाई होगी वो होगी पूर्व से पश्चिम की ओर होगी और उत्तर से दक्षिण की ओर, जिससे धूप निकलेगा तो जिसमें कि हमारे बेड को और हमारे सारे पौधों को पर्याप्त धूप मिल पाएगा। तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। उसके बाद फिर हम दूसरा बात ये करेंगे कि यहाँ पर किसान भाई ने तो सिंगल ड्रिप लगाया हुआ है, लेकिन हम इसमें कोशिश करेंगे कि यदि हम जो है लगा रहे हैं तो हम उसमें डबल ड्रिप का काम लें। उसके बाद फिर ये हमारा बेड होगा, तो बेड टू बेड डिस्टेंस जो हम रखेंगे वो रहेगा हमारा छः फीट रहेगा। और यहाँ पर जैसे कि प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस हम बात करें तो प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस हम पाँच फीट का रखने वाले हैं। तो इस डिस्टेंस में जो है वो हम काम करेंगे और ये कॉमनली सभी जगह इसी तरह से होता है।
ये पार्ट वन होगा, इस तरह इसमें और पार्ट लेकर के आएंगे जिसमें इसका प्रोडक्शन भी हम आप लोगों को दिखाकर आगे दिखाते हुए चलेंगे। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद फिर खाद के बारे में बात करने से पहले मैं साथियों चाहूँगा कि आप एक बार अपने मिट्टी का जो है परीक्षण करा लें। आप अपनी मिट्टी को समझ लें कि उसमें किस तरह की न्यूट्रिएंट्स की और खाद की और fertilizer की जो है वो आवश्यकता है। उसके बाद ही आप इसमें डालेंगे तो वो पौधा भी अच्छे से कैच करेगा और आपकी खाद की जो कॉस्ट होगी वह बची रहेगी। तो इसमें जो है मिट्टी के बारे में बात करें, मिट्टी जो है हमको इसमें ना ज़्यादा क्षारीय हो ना ज़्यादा अम्लीय हो, इस तरह की मिट्टी की इसमें आवश्यकता होती है। और मल्चिंग, मल्चिंग भी लगाते हैं बहुत से किसान भाई, लेकिन उसमें फिर मल्चिंग अगर नहीं लगाते तो आपको निंदाई कोड़ाई का जो है खर्च बढ़ जाता है। अभी तो पौधा छोटा है, लेकिन जब भी पौधा थोड़ा सा चार फीट के हाइट में हो जाएगा उसके बाद फिर इसमें आप कॉन्टैक्ट वाला जो वीडीसाइड आता है उसका उपयोग करेंगे तो उससे आप इसको सुरक्षित कर पाएंगे। उसके बाद फिर पौधे की रोपाई, पौधे की रोपाई करते समय जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आप जो है पहले पौधे में स्प्रे कर लीजिए पानी का, उसके बाद फिर इसको लगाने के लिए लाइए। और दूसरा ये ध्यान रखना है आपको कि आप जैसे ही पौधा लगाने वाले हैं उससे पहले ही आप ज़मीन को अच्छे से गीला कर लें। इसमें लगभग एक दिन पहले आप जो है वह दस से बारह घंटे यहाँ पर पानी चला लें, मिट्टी को पूरा गीला कर लें, उसके बाद फिर पौधे की रोपाई करें। अब इसमें हम आगे जैसे कि बात करें, आप देख पा रहे हैं पूरा फील्ड ओपन है, तो ओपन फील्ड में किया जा रहा है, बेड अभी तैयार नहीं किया गया है। और काफ़ी अच्छे से यहाँ पर आप रो टू रो डिस्टेंस देखेंगे, लाइन टू लाइन डिस्टेंस देखेंगे, काफ़ी अच्छा है। तो काफ़ी बड़ा फील्ड है और काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें रोपाई की गई है। अभी जैसे ही बरसात आएगा, बीच बीच में जब खरपतवार उगेंगे तो इसमें टिलर चला करके इसको हटाया जाएगा खरपतवार को, और उसके बाद फिर बरसात के पहले पहले ही इसमें जो है वह मिट्टी को चढ़ा दिया जाएगा। क्योंकि मिट्टी चढ़ाने से जो है साथियों केले में काफ़ी अच्छा हमको जो है वह ग्रोथ देखने को मिलता है, क्योंकि ये तो एक बैलेंस बना पाता है, खरपतवार को हटाने में भी फिर आसानी होती है। इस तरह से खरपतवार भी नियंत्रण हो जाते हैं। प्रॉब्लम जैसे कि हमने किसान भाई ने हमको बताया, आप क्लोज में आ जाइए पास में, आप देखेंगे कि ये जो है वह यहाँ से नई पत्तियाँ तो निकल रही है, लेकिन ये इस तरह से ब्राउन ब्राउन हो करके ये खुलेगा नहीं, तो ये पत्ती अभी खुलेगा नहीं। तो इसके लिए जो है किसान भाई ने हमको बताया कि इसमें हम फंगिसाइड का स्प्रे करते हैं, तो जिससे कि ये पत्तियाँ अच्छे से खुल पाती हैं। और ख़ास करके ये जो समस्या है अभी गर्मी के समय में ही हमको देखने को मिलती है, तो उसके लिए यहाँ पर किसान भाई फंगिसाइड का स्प्रे करते हैं, जिसकी वजह से पत्तियाँ खुलने लग जाती हैं। और रही बात खाद की, खाद यहाँ पर किसान भाई यदि आप जो है वह इसमें तो कंपोस्ट ही डालिए, काफ़ी अच्छा रहता है। लेकिन यदि आप जो है इसमें कंपोस्ट नहीं डाल पा रहे हैं तो यहाँ पर किसान भाई के पास वो अवेलेबल नहीं है, तो ये पूरा रासायनिक में काम कर रहे हैं। तो उन्होंने बताया कि इसमें हम जो है पोटास डालेंगे अभी थोड़े दिन बाद। इसमें जो है वह सर्कल बनाते हैं, इस तरह से रिंग बना करके खाद को देते हैं, जिसमें कि एकड़ में बात करें तो एकड़ में आठ से दस बोरी पोटास और यूरिया जो है वह छः से सात बोरी यूरिया प्रति एकड़ के हिसाब से किसान भाई यहाँ पर देने वाले हैं। तो उसको देने का तरीका वही है, रिंग बना करके इसको देते हैं।
तो इस तरह से साथियों ये जो है केले की पूरे रोपाई के बारे में हमने बात कर लिया, इसको किस तरह से मेंटेन करना है। आगे जो है हम इसके बारे में और वीडियो लेकर के आएंगे, जैसे कि अभी इसमें रोपाई तो कंप्लीट हो चुकी है, अब इसमें डेढ़ महीने बाद जब इसमें मांदा चढ़ाया जाएगा उस समय खाद के मैनेजमेंट के बारे में और बात करेंगे। अभी हम चाह रहे थे कि आपको रोपाई दिखाना चाहते थे और यदि आप जो है कंपनियों से जो है वह पौधा लेकर के आते हैं तो वो नुकसान को आप किस तरह से बचा सकते हैं उसको आप लोगों को बताना चाह रहे थे। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं और केले से जुड़ी हुई अगर आप और कोई जानकारियाँ चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताएं, उसका हम सवाल का जवाब लेकर के आएंगे और साथ ही वीडियो जल्द लेकर आएंगे। जल्दी मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।